हो गया।
श्री गणेशाय नमः। मैं prakash kumar, बिहार मधुबनी जिला से इस बदलाव मंच को प्रणाम करता हूँ। माँ सरस्वती का नाम लेकर मैं आप सभी के समक्ष आज इस साप्ताहिक प्रतियोगिता में जो बदलाव मंच के माध्यम से हो रहा है, इस प्रतियोगिता में, चित्र प्रतियोगिता में क्रमांक, चित्र क्रमांक दो को मैं आज अपने शब्दों में बयां करना चाहूँगा। और आज मैं अपने समक्ष, आप सबके समक्ष अपनी रचना लेकर आया हूं और आशा करता हूं यह रचना आप सभी को पसंद आएगी। तो चलिए, इसका शीर्षक है कहता है अंबर। कहता है अंबर आओ मिलकर एक स्वर आवाज लगाओ, मंदिर मस्जिद से ऊपर उठकर आओ एक साथ हो जाओ। कहता है अंबर आओ मिलकर एक स्वर आवाज लगाओ, मंदिर मस्जिद से ऊपर उठकर आओ एक साथ हो जाओ। अपनत्व ही अपना स्वभाव हो, वतन के कोने कोने में संभाव हो। नई दिशाओं से होकर, नई दिशाओं से होकर आओ नए जा, नए आगाज जगाओ। कहता है अंबर आओ मिलकर एक स्वर आवाज लगाओ। नई देश में, नए देश में, नए वेश में आओ, अपना एकता का परिवेश बनाए, विकास के पथ पे साथ मिलकर विश्व में एक देश को, इस देश को सजाए। ना कहीं हो अब अंधियारा, ना कहीं हो अब अंधियारा, आओ आशा की दीप जलाओ। कहता है अंबर आओ मिलकर एक स्वर आवाज लगाओ। झुककर हिमालय कहता हमें सिखाता कि बंद करो न रक्त रंज से, समुद्र भी शांत रहने का मूल मंत्र सिखा कहता इससे मिलेंगे इस। सीख कर इस धरा में अब तो, सीख कर इस धरा में अब तो नहीं खून के छींटे उड़ाओ। कहता है अंबर अपने दम पर आओ एक स्वर आवाज लगाओ। अगली पंक्ति पे ध्यान दीजिएगा। कब तक आपस में लड़कर अपनी शक्ति को धूल में मिलाओगे, जन्म लिया इस पावन भूमि पर, फिर क्यों इस, फिर कैसे इसका कर्ज चुकाओगे। प्रकाश मधुबनी, प्रकाश मधुबनी की बात मानो, गले मिल एकजुटता दिखाओ। कहता है अंबर अपने दम पर आओ एक सर आवाज लगाओ।
राम गोविंद अल्लाह मसीहा, ये हमें यही तो सिखाते हैं। बन जाओ अच्छा इंसान पहले, यही वेद धर्म तो हमें बताते हैं। सात रंग हम इंद्रधनुष के, सात रंग हम इंद्रधनुष के, साथ मिल उजियारा फैलाओ। आप सभी को मैं बता दूं कि इस भारतवर्ष में सात धर्म कहा जाता है। विश्व की सातों धर्म यहाँ पे मौजूदगी है। इस चार धर्म को आप अच्छी तरह जानते हैं, इसके अलावा तीन धर्म और हैं जो यहाँ पे उपस्थित हैं किसी न किसी रूप में। इतना जो कर लिया तो समझो, ये अंतिम पंक्ति पे ध्यान दीजिएगा, इतना तो जो कर लिया तो समझो, कुपोषण का ना होगा फिर नर नारी में, राम राज्य आ जाएगा फिर से, खिल जाएंगे फूल हर फुलवारी में, खिल जाएंगे हर फूल फुलवारी में। द्वेष ईर्ष्या व अभिमान को त्यागो, द्वेष ईर्ष्या व अभिमान को त्यागो, आओ मिलजुल प्रेम सरिता बहाओ। कहता है दम भर अपने दम पर, आओ मिल एकजुट हो जाओ, आओ मिल एकजुट हो जाओ। मंदिर मस्जिद से ऊपर उठकर, जी हाँ, मंदिर मस्जिद से ऊपर उठकर, मंदिर मस्जिद से ऊपर उठकर आओ एक साथ हो जाओ। कहता है अंबर अपने दम पर, आओ एक स्वर आवाज लगाओ। मंदिर मस्जिद से ऊपर उठकर आओ एक साथ हो जाओ। तो आइए हम सब एकजुट हो जाएं और एक साथ हो जाएं और इस देश को, इस राष्ट्र को आगे बढ़ाएं। यदि ऐसा होता है तभी हमारा जो बदलाव है वो आएगा और इस देश में नहीं, इस विश्व में बदलाव आएगा। जय हिंद, जय मातरम, जय वंदे मातरम।